Hey guys, myself Rajan. और गाइज आज इस लेक्चर में हम NCERT English class tenth का जो First Flight बुक है, हाँ, उसका Poem Fire and Ice से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs बनेंगे उसे देखने वाले हैं। तो let's see. तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, फर्स्ट क्वेश्चन है who is the poet of the poem Fire and Ice. हाँ, तो Fire and Ice के पोएट कौन है? ऑप्शन ए है कैरोलिन वेल्स, ऑप्शन बी है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, ऑप्शन सी है रस्किन बॉन्ड, ऑप्शन डी है रॉबर्ट बर्न्स। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, हाँ, Robert Frost. Next question, what will the world end in. हाँ, तो क्या चीज़ें हैं जो कि इस वर्ल्ड को एक दिन डिस्ट्रॉय कर देगा, समाप्त कर देगा। Option A fire and ice, option B fire, option C ice, option D none of these. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, हाँ, Fire and Ice. हाँ, तो दोनों ही कैपेबल हैं, हाँ, संसार को डिस्ट्रॉय करने के लिए। Next question, what does ice symbolize. हाँ, तो आइस जो है वो इस Poem में क्या सिंबलाइज करता है? Option A love, option B lust, option C desire, option D hatred. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, हाँ, हेट्रेड मीन्स जो आइस है वो है सो हेट्रेड को सिंबलाइज करता है। Next question, what does the poet compare fire with. हाँ, तो इस Poem में पोएट ने Fire की तुलना किससे करता है? Option A lust, option B love, option C desire, option D hatred. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, हाँ, डिजायर। डिजायर मीन्स होता है इच्छा। हाँ, तो जो इस Poem में, हाँ, पोएट ने Fire की जो तुलना है वो डिजायर से करता है। Next question, what is the meaning of desire. हाँ, तो डिजायर का मीनिंग क्या है? हाँ, option A happy, option B favour, option C sad, option D wish. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, हाँ, विश मीन्स इच्छा। Next question, what is the rhyming scheme of the poem. हाँ, तो Poem का राइमिंग स्कीम क्या है, हाँ, ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे हम समझते हैं क्या है Poem का राइमिंग स्कीम। हाँ, तो यहाँ पे हम प्रत्येक लाइन के लास्ट वर्ड पे फोकस करेंगे। हाँ, तो यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, हाँ, फर्स्ट लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो Fire है और सेकेंड लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो आइस है। हाँ, तो जो Fire है और आइस का जो एंडिंग साउंड है वो मैच नहीं कर रहा है, तो Fire के लिए हम ए मानेंगे, हाँ, और जो आइस है उसके लिए हम बी मानेंगे। हाँ, नेक्स्ट लाइन में है जो कि लास्ट वर्ड है डिजायर। हाँ, तो जो डिजायर का एंडिंग साउंड है वो Fire से मैच कर रहा है, तो Fire को ए माने हैं तो डिजायर को भी हम ए मानेंगे। हाँ, उसके बाद नेक्स्ट लाइन में जो लास्ट वर्ड है वो Fire है। हाँ, तो Fire को हमने ऑलरेडी ए माना है तो यहाँ पे भी ए मानेंगे। हाँ, उसके बाद सेकेंड स्टेंजा में, हाँ जो फर्स्ट लाइन है सेकेंड स्टेंजा का फर्स्ट लाइन, हाँ उसका लास्ट वर्ड है ट्वाइस। हाँ तो ट्वाइस का जो एंडिंग साउंड है वो किससे मैच कर रहा है, आइस से। हाँ तो आइस को मैंने माना है बी, तो ट्वाइस को भी हम क्या मानेंगे, बी मानेंगे। हाँ उसके बाद नेक्स्ट लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो है हेट। हाँ और हेट का जो एंडिंग साउंड है वो ना तो Fire से मैच कर रहा है ना तो आइस से मैच कर रहा है। हाँ तो हम इसे अलग लेटर से सिंबलाइज करेंगे। हाँ माना कि हम इसे सी से सिंबलाइज करते हैं। नेक्स्ट लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो आइस है। हाँ तो आइस का आइस हम लोगों ने ऑलरेडी माना है बी, तो हम यहाँ पे भी आइस के लिए हम बी मानेंगे। हाँ फिर नेक्स्ट लाइन है ग्रेट। हाँ नेक्स्ट लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो ग्रेट है। हाँ और जो ग्रेट है, हाँ उसका एंडिंग साउंड है वो हेट से मैच कर रहा है, तो हेट को हमने माना है सी, तो यहाँ पे ग्रेट के लिए हम लोग क्या मानेंगे, सी मानेंगे। हाँ सी। फिर लास्ट लाइन का जो लास्ट वर्ड है वो है सफाइस। हाँ तो सफाइस जो कि जिसका एंडिंग साउंड है वो आइस से मैच कर रहा है, तो आइस को बी माने हैं, तो सफाइस को हम लोग भी क्या मानेंगे, बी मानेंगे। हाँ बी मानेंगे। हाँ तो इस प्रकार जो राइमिंग स्कीम बना वो क्या बना, वो बना ये बी ये ये B C B C B. हाँ तो ये कौन सा ऑप्शन को सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन ए। हाँ ये बी ये ये B C B C B, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ये। हाँ इस Poem का जो राइमिंग स्कीम है वो क्या है, ये बी ये ये B C B C B. हाँ next question, where has he used personification. हाँ तो इस Poem में पोएट ने कहाँ पे पर्सोनिफिकेशन यूज किया है, option A fire, option B ice, option C earth, option D both A and B. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। हाँ बोथ ए एंड बी। हाँ तो सबसे पहले हम पर्सोनिफिकेशन का मतलब समझते हैं। पर्सोनिफिकेशन में बेसिकली नॉन लिविंग थिंग्स या आइडियाज़ को है सो एज ए ह्यूमन के तौर पे ट्रीट किया जाता है, ह्यूमन के जैसा ट्रीट किया जाता है। हाँ इन्हें सो ह्यूमन क्वालिटी दे दिया जाता है। जैसे कि इस Poem में Fire किसके लिए आया है, डिजायर के लिए, जो कि ह्यूमन क्वालिटी है। हाँ और आइस किसके लिए आया है, हेट्रेड के लिए। हाँ तो यहाँ पे इस Poem में है सो क्या Fire and Ice दोनों को ही है सो क्या किया गया, पर्सोनिफाई किया गया। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी। हाँ next question, what is the meaning of perish. हाँ तो पेरिस का क्या मीनिंग है, option A rise, option B bloom, option C die, option D glow. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। हाँ डाई। हाँ डाई मिस होता है क्या, समाप्त होना। हाँ next question, What would suffice if the world were to perish the second time. हाँ, तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि यदि संसार को दोबारा है सो क्या नष्ट होने का, डिस्ट्रॉय होने का चांस मिले तो क्या चीज़ें हैं जो कि इनफ हो सकता है डिस्ट्रॉय करने के लिए। Option A ice, option B fire, option C hatred, option D both A and B. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, हाँ आइस। हाँ, यदि संसार को दोबारा चांस मिलता है डिस्ट्रॉय होने का तो जो आइस है हाँ वो इनफ है डिस्ट्रॉय करने के लिए। Next question, what would be a better option to end the earth. हाँ, तो संसार को समाप्त करने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए क्या बेटर ऑप्शन है? हाँ, क्या बेटर ऑप्शन होगा? Option A fire, option B ice, option C both are equally competent, option D none. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, हाँ बोथ आर इक्वली कॉम्पिटेंट। हाँ, मतलब कि Fire और आइस है जो कि दोनों है सो क्या है, कैपेबल है इस संसार को समाप्त करने के लिए, डिस्ट्रॉय करने के लिए। Next question, according to Robert Frost what will end one day. हाँ, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के अनुसार एक दिन क्या समाप्त हो जाएगा? Option A fire, option B ice, option C both A and B, option D the world. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, हाँ the world. हाँ, तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के अनुसार एक दिन ये जो संसार है वो क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। Next question, what is the poet's opinion in this poem. हाँ, तो इस Poem में पोएट का क्या ओपिनियन है? हाँ, option A the world will end in fire. हाँ, ये जो संसार है इसका अंत Fire के कारण होगा। Option B the world will end in ice, means इस संसार का जो अंत है वो आइस के कारण होगा। Option C the world will never end. हाँ, संसार का अंत कभी नहीं होगा। Option D none of these. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, हाँ the world will end in fire. हाँ, ये जो संसार है इसका अंत है वो किसके कारण होगा, Fire के कारण होगा, मीन्स ह्यूमन डिजायर के कारण होगा। हाँ, तो पोइट का ओपिनियन इस Poem में यही है, तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। Next question, what do people say about the ending of the world. हाँ, तो संसार के अंत के बारे में लोग क्या कहते हैं? Option A some say the world will end in fire, option B some say the world will end in ice, option C both A and B, option D none of these. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, हाँ बोथ ए एंड बी। हाँ, मीन्स कुछ लोगों का कहना है कि ये जो संसार है इसका अंत Fire के कारण होगा और कुछ लोगों का कहना है कि ये जो संसार है उसका अंत आइस के कारण होगा। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। Next question, why do some people say that the world will end in ice. हाँ, तो कुछ लोग ऐसा क्यों कहते हैं हाँ कि ये जो वर्ल्ड है उसका अंत आइस के कारण होगा। Option A because love among people is increasing fast, option B because hatred among people is increasing fast, option C because lust among people is increasing fast, option D none of the above. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, हाँ because hatred मीन्स जो नफरत की भावना है वो लोगों के बीच में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसके कारण कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि ये जो संसार है उसका अंत आइस के कारण होगा, मीन्स हेट्रेड के कारण होगा। हाँ, next question, why does the poet hold with those who favour fire. हाँ, तो बेसिकली इस Poem में पोएट उन लोगों के साथ क्यों हैं जो ये फेवर करते हैं कि जो संसार है, वर्ल्ड है, उसका अंत Fire के कारण होगा। Option A, because love among people is increasing fast. Option B, because hatred among people is increasing fast. Option C, because the lust for material things is increasing quickly. Option D, none of the above. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। हाँ, because the lust for material things is increasing quickly, means जो लोग के अंदर मटेरियल थिंग्स के प्रति ललक है, इच्छा है, डिजायर है, हाँ, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। हाँ, और कहीं ना कहीं यही एक कारण बनेगा इस संसार को समाप्त करने का, डिस्ट्रॉय करने का। हाँ, तो पोएट इसीलिए सो उन लोगों के साथ में है जो ये फेवर करते हैं कि ये जो संसार है उसका अंत जो है वो Fire के कारण होगा, मीन्स डिजायर के कारण होगा। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। तो गाइस इस प्रकार से हम लोगों ने fire and ice, fire and ice से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs बने उसे देखा। Thanks for watching guys, take care, bye.